Hello everyone, my name is Doctor Shipra. स्वागत है आपका मेरे YouTube channel learn with Dr. Shipra पर। आज का हमारा टॉपिक है रीजनल एंट्राइटिस या क्रॉन डिजीज। क्रॉन डिजीज किसमें आती है? वो आती है इन्फ्लामेटरी बाउल डिजीज के अंतर्गत। उसमें दो डिजीज आती है, first is Crohn disease and second is ulcerative colitis. आज हम बात करेंगे किसके बारे में? क्रॉन डिजीज के बारे में। तो क्रॉन डिजीज में जो लीजन्स बनते हैं इसमें क्या होता है? इन्फ्लामेशन होता है। इन्फ्लामेशन कौन सा होता है? Granulomatous transmural इन्फ्लामेशन, जो कि कहाँ देखने को मिलता है? ileum में। ग्रैनुलोमेटस का क्या मतलब है? उसका मतलब है कि यहाँ स्मॉल स्मॉल एरिया में इन्फ्लामेशन होगा और या लीजन्स बनेंगे। और ट्रांसम्यूरल का मतलब है कि जो इंटेस्टाइन की जो पूरी वॉल है वो इसमें इन्वॉल्व होएगी, ठीक है। तो यहाँ पे जो इन्फ्लामेशन है वो मेनली ileum में देखने को मिलता है क्रॉन डिजीज में, बट ये हमारी GIT को पूरे को अफेक्ट कर सकता है, मतलब हमारी esophagus से लेकर के रेक्टम तक का पार्ट पूरा इसमें इन्वॉल्व हो सकता है, ठीक है। ये एक प्री कैंसरस इस कंडीशन है, ठीक है। इस ये कैंसर में चेंज हो सकती है बट इसके चांस कम है, लेकिन ulcerative colitis के कैंसर में चेंज होने के chance as compare to Crohn disease ज़्यादा होते हैं। अब इसकी Involvement देखें हम, इसमें 50% केसेस में स्मॉल एंड large intestine दोनों इन्वॉल्व होते हैं। यहाँ आप डायग्राम में देखिए, यहाँ पे ये जो है ileum किसका पार्ट है? small intestine का पार्ट है, और यहाँ पे ये सीकम के साथ अटैच होके यहाँ भी लीजन्स दिख रहे हैं आपको, ठीक है। ये जो है ये कौन सा क्रोन है? ये है ileocolic Crohn disease, ठीक है। यहाँ पे हमारी ileum भी इन्वॉल्व हो रही है और colon भी इन्वॉल्व हो रही है, सीकम भी इन्वॉल्व हो रही है। ये क्या है, इसमें हमारी लार्ज और स्मॉल दोनों इंटेस्टाइन इन्वॉल्व हो रही है, तो 50% केसेस में हमें ये देखने को मिलता है। 30% केसेस में हमें ये देखने को मिलता है कि केवल small intestine इन्वॉल्व होती है, जिसमें भी Terminal ileum का Involvement सबसे ज्यादा देखने को मिलता है। और सिर्फ 20% केसेस में हमें large intestine में देखने को मिलता है। यहाँ आप देखिए इसमें सिर्फ colon इन्वॉल्व है, तो इसे हम बोलेंगे colon Crohn disease. Causes की बात करें, वैसे इसकी जो इटियोलॉजी है वो अननोन माना जाता है, बट फिर भी हम ये बोलते हैं कि किसी भी इन्फेक्शन की वजह से क्या हो सकता है, क्रॉन डिजीज हो सकता है। इसमें मेनली किसका मिलता है, Mycobacterium paratuberculosis के कारण देखने को मिलता है। अगर किसी का इम्यून सिस्टम वीक है उसके कारण हमें क्रॉन डिजीज देखने को मिल सकता है। किसी के Genetic हो सकता है, अगर मदर फादर को है या उसके फैमिली में है तो उसको देखने को मिल सकता है। Environmental ये बहुत अफेक्ट करता है। Smoking अगर कोई पेशेंट कर रहा है तो Smoking से बहुत ज़्यादा चांस है क्रॉन डिजीज होने के। उसकी diet अफेक्ट करती है। उसका साइकोलॉजिकल जो फैक्टर्स है वो, अगर कोई पेशेंट बहुत ज़्यादा स्ट्रेस में है तो उस वजह से उसे क्रॉन डिजीज डेवलप हो सकता है, ठीक है। OCPs एक controversy है, ओरल कॉन्ट्रासेप्टिव पिल्स, इनको लेने से बहुत सारे लोग मानते हैं कि इनको लेने से भी क्रॉन डिजीज होता है, लेकिन इसमें एक controversy है, कुछ मानते हैं और कुछ नहीं मानते हैं।
Clinical features की हम बात करें, Clinical Features में मेनली 15 से लेकर के 40 साल तक के लोगों का Involvement होता है क्रॉन डिजीज में। इसमें इन्फ्लामेशन के कारण पेशेंट को Abdominal pain देखने को मिलता है एंड साथ ही साथ डायरिया देखने को मिलता है। अगर डायरिया नॉर्मल है दैट ओके, माइल्ड कंडीशन है, लेकिन अगर डायरिया के साथ में Bleeding हो रही है, पस आ रहा है या म्यूकस आ रहा है, तो हम बोलेंगे वो एक सीवियर कंडीशन है। यहाँ पे पेशेंट को इन्फ्लामेशन के जो साइन है वो देखने को मिलेंगे, Mild fever देखने को मिलेगा, पेशेंट का धीरे धीरे Weight loss होने लगेगा, उसे हमेशा Lethargy फील होगा, थका थका फील करेगा। Obstruction, इंटेस्टाइनल Obstruction हो सकता है, क्योंकि जहाँ भी लीजन्स बनेंगे ना वहाँ पे क्या होगा, जो स्ट्रिंचर्स होने लगेंगे, स्ट्रिंचर्स इन द सेंस वहाँ की जो ल्यूमन है वो नैरो होने लगेगी, उसके कारण क्या होगा, Obstruction हो जाएगा, Fistula formation हो सकता है, Perforation हो सकता है, सीवियर Bleeding देखने को मिल सकती है। Investigation में बात करें, हम पेशेंट का कंप्लीट ब्लड काउंट करवाएँगे, ठीक है, उससे हमें काफ़ी कुछ पता चलेगा, उसका एचपी काउंट हमें देखना होगा, उसके डब्ल्यूबीसी, उसके जो कंप्लीट जो आ रहा है वो हम उसमें चेक करेंगे। प्लेन एक्सरे कराएँगे पेशेंट का, एब्डोमेन का, यूएसजी देखेंगे, एमआरआई देखेंगे, एंडोस्कोपी करवा के देखेंगे, कोलोनोस्कोपी करवा के देखेंगे। लेकिन अगर हमें लग रहा है कि फिस्टुला हो हुआ है या हो सकता है, उस कंडीशन में हम सीटी फिस्टुलोग्राम भी करवा के देखते हैं। लेकिन अगर हमें Involvement लग रही है कि हो सकता है ulcerative colitis हो, हो सकता है या फिर क्रॉन डिजीज हो, तो उसको डिफ्रेंशिएट करने के लिए हम सीरम मार्कर कराते हैं, ठीक है। मेडिकल थेरेपी में सबसे पहले हम क्या करेंगे, पेशेंट की जो Smoking है उसको रोकने के लिए कहेंगे, पेशेंट को Smoking नहीं करनी है। सेकंड चीज़ क्या है, अगर पेशेंट एनएसएआईडी ले रहा है तो उसकी जो एनएसएआईडी है वो कम्प्लीटली बंद करनी है, उसको अवॉइड करना है। पेशेंट को बेड रेस्ट कराना है, अच्छी प्रोटीन और अच्छी विटामिन वाले न्यूट्रिशंस देने हैं। कोशिश करें कि पेशेंट को एनजी ट्यूब से न्यूट्रिशन दे या नेजोगैस्ट्रिक जो न्यूट्रिशंस होता है वो प्रोवाइड करवाएँगे। उसके स्टेरॉइड्स को कम करवाएँगे, उसको इम्यूनोमॉड्यूलेटर या एंटीबायोटिक्स स्टार्ट करेंगे ताकि इन्फ्लामेशन कम हो और उसका इम्यून सिस्टम अच्छा रहे। सर्जरी का हमें इंडिकेशन देखिए, अगर पेशेंट को मेडिकल थेरेपी से इफेक्ट नहीं आ रहा है या मेडिकल ट्रीटमेंट से वो ठीक नहीं हो रहा है, उस कंडीशन में हम उसको सर्जरी के लिए सजेस्ट करेंगे। इंटेस्टाइनल Obstruction की कंडीशन में हम सर्जरी परफॉर्म करते हैं। क्रॉन डिजीज है अगर बच्चों में और उसकी वजह से बच्चों का ग्रोथ नहीं हो पा रहा है, उसका ग्रोथ कम हो रहा है, उस कंडीशन में हम पेशेंट को सर्जरी के लिए सजेस्ट करेंगे। अगर फिस्टुला बन गया है, Bleeding हो रही है, ठीक है, Perforation हो गया है, हमें लग रहा है कि ये मैलिग्नेंसी में चेंज हो सकता है, उस कंडीशन में हम सर्जरी के लिए बोलेंगे। एक चीज़ होती है कि अगर क्रॉन डिजीज है किसी पेशेंट को तो वो पेशेंट को डायरिया होगा और डायरिया के कारण हमें फिशर देखने को मिलता है, ठीक है, कॉन्स्टिपेशन के कारण भी मिलता है और डायरिया के कारण भी मिलता है। अगर डायरिया के कारण फिशर अगर पेशेंट को हो गया है या कोई भी पेरियनल प्रॉब्लम हो गई है तो उस कंडीशन में हम क्या करेंगे, एनल या पेरियनल जो प्रॉब्लम है उनमें हम क्या करेंगे, उसको सजेस्ट करेंगे किसके लिए, सर्जरी के लिए।
अब इसमें बेसिकली क्या कर सकते हैं हम, जिस पार्ट में लीजन्स हैं उनको हम काट के बाहर निकाल सकते हैं, ठीक है, और बाकी के पार्ट को आपस में जोड़ देंगे। तो काट के बाहर निकालना क्या हो गया, टॉमी या रिसेक्शंस। और अगर हम दो पार्ट्स को आपस में जोड़ रहे हैं वो क्या हो गया, एनास्टोमोसिस। इलियोसिकल रिसेक्शंस कर सकते हैं अगर सीकम और ileum इन्वॉल्व है तो। अगर पूरी कॉलोन इन्वॉल्व है इन्वॉल्व है तो हम टोटल कोलेक्टोमी करेंगे, उसके बाद में ileum की रेक्टम के साथ में एनास्टोमोसिस करेंगे, ठीक है। अगर स्ट्रिंक्चोप्लास्टी का मतलब क्या होता है, बेसिकली क्या होता है, जो लीजन्स बनते हैं उनके कारण क्या होता है, जो इंटेस्टाइन है वो उसकी जो ल्यूमन है वो नैरो हो जाती है। उस नैरो ल्यूमन को हम क्या करते हैं, कट लगा के उसको खोल देते हैं। उसमें कोई पार्ट हम रिमूव नहीं करते हैं स्ट्रिंक्चोप्लास्टी में, बस जो उसकी स्ट्रिंक्चर्स जो नैरो हो रखी है ल्यूमन उसको हम खोल देते हैं। राइट हेमिकोलेक्टोमी करवा सकते हैं जो कि ओकेजनली है, हमेशा नहीं करवाते हैं। अगर आपको मेरा पढ़ाने का तरीका पसंद आया हो तो please like and subscribe to my YouTube channel and please share to your friends.